Motorola का latest smartphone Moto G forty five five G launch हो चुका है India के अंदर। आज हम इसका comparison करने वाले हैं moto G thirty four five G के साथ में। दोनों ही स्मार्टफोन का भाई जब मैंने comparison लिखा, उसके बाद जब मैंने प्रॉपर देखा भाई, मेरा दिमाग घूम गया देख के बिल्कुल। मैंने कहा यार Motorola ने क्या कर दिया, मतलब Motorola से ऐसी तो एक्सपेक्टेशन बिल्कुल नहीं थी कि Motorola ऐसा करेगा, बट जैसा उसने किया है, आप पहले comparison देख लीजिए। आपको 34 खरीदना है, 45 खरीदना है, आप खरीद लीजिए, कोई मना नहीं कर रहा, बट पहले ये comparison देख लीजिए क्योंकि बड़ा मजा आएगा आपको comparison देखने में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट टेक वीडियो में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके जरूर जाना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। और आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक डिस्क्लेमर भी है, वो ये है कि दोनों स्मार्टफोन्स का आज हम स्पेक्स बाय स्पेक्स comparison करेंगे। जो company on the paper specs देती है उसके अकॉर्डिंग हम comparison करने वाले हैं। और मैं आपको लास्ट में ओवरऑल अपना डिसीजन भी बताता हूँ, अपना ओपिनियन बताता हूँ कि आप कौन सा ले सकते हैं, कौन सा आपके लिए बेस्ट होगा। बट जब आप स्मार्टफोन परचेज करने जाएंगे तो वो डिसीजन आप लोगों को होगा, आपको जो भी स्मार्टफोन पसंद हो आप उसको परचेज कर सकते हैं। स्टार्टिंग करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के इन बॉक्स आइटम से। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्सेस में आपको एक हेडसेट मिलेगा, एक अडेप्टर मिलेगा, यूएसबी टाइप सी केबल मिलेगी, सिम इजेक्टर टूल मिलेगा और कुछ यूजर गाइड देखने के लिए मिल जाएंगे। दोनों बॉक्सेस के अंदर सब चीजें पूरी हैं, बस फोन केस नहीं है, कोई भी बॉक्स के अंदर आपको फोन केस देखने के लिए नहीं मिलता। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले के बारे में। Moto G45 के अंदर आपको 6.5 इंचेस की एक H D plus I P S L C D display देखने के लिए मिलती है, जिसके अंदर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है और इसके अंदर गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाती है। Moto G34 के अंदर आपको 6.5 इंचेस की H D plus I P S L C D display देखने के लिए मिलती है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में, और इसमें 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेस आपको देखने के लिए मिलती है। अभी दोनों स्मार्टफोन्स में एक एक चीज़ की कमी आपको लग रही है, मतलब 45 के अंदर जो G45 है उसके अंदर आपको पीक ब्राइटनेस नहीं दिख रही होगी, और वहीं पे अगर बात करें G34 की तो यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास वगैरह की कोई प्रोटेक्शन नहीं दिख रही, ठीक है। बट मैं इतना कह सकता हूँ 45 के बारे में कि पीक ब्राइटनेस इसमें कम से कम 400-500 नीट्स की तो मिनिमम होने ही वाली है, इससे कम तो होगी नहीं, ठीक है। वैसे मुझे कहीं मेंशन नहीं दिखा, कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी नहीं है, मैंने और भी सर्च किया तो कहीं मिला नहीं। और ऐसे ही जो 34 है उसके अंदर भी मुझे कुछ ना कंपनी की वेबसाइट पे ना कहीं और दिखा कि इसके अंदर कोई ग्लास वगैरह है या नहीं है। अगर आप लोगों को कहीं भी दिखता है ना या आपको पता चलता है, आपको पता है इन दोनों के बारे में, तो मुझे कमेंट करके बता देना कमेंट बॉक्स में। अगर बात करें विनर की तो अभी के चीज़ को देखते हुए जितनी चीज़ें मुझे पता है, जितनी आपके सामने है, मैं यहाँ पे वैसे तो दोनों में सब कुछ सेम है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, बट गोरिल्ला ग्लास 3 की वजह से मैं यहाँ पे Moto G45 को विनर मानता हूँ डिस्प्ले के मामले में। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के प्रोसेसर्स के बारे में। Moto G45 के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है snapdragon 6s gen 3 processor, ये एक 6 नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर है। Moto G34 के अंदर आपको मिलता है snapdragon 695 प्रोसेसर, ये भी एक 6 नैनोमीटर बेस्ड प्रोसेसर ही है।
अगर बात करें दोनों के एंटुतु स्कोर्स के बारे में, तो जो मोटो का जी फोर्टी फाइव है उसके अंदर जो आपको मिलता है सिक्स एस जेन थ्री, उसका एंटुतु स्कोर निकल के आता है पाँच लाख प्लस। और जो आपका Moto G34 है उसके अंदर है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव, उसका एंटुतु स्कोर निकल के आता है चार लाख चालीस हज़ार प्लस। तो यहाँ पे जो स्लाइटली अपग्रेड दिया गया है वो दिया गया है Moto G45 के अंदर प्रोसेसर को लेके। प्रोसेसर बेस्ट थोड़ा सा मिल जाएगा Moto G45 के अंदर। और बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के सॉफ्टवेयर्स के बारे में, तो भैया दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर my U X based Android 14 देखने के लिए मिलता है और दोनों में ही एक साल के एंड्रॉयड अपडेट्स और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये दोनों की कहानी सेम है बिल्कुल, यहाँ पे कुछ ना इतना सा इधर ना इतना सा इधर, बिल्कुल सेम कहानी है। तो क्या ही बात करनी अब, अब यहाँ पे क्या ही विनर करना, दोनों बिल्कुल, अब दोनों को विनर मान लीजिए क्योंकि दोनों एक ही स्टैंड पे खड़े हैं बिल्कुल। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के पावर हाउसेज यानी कि इनकी बैटरी के बारे में। दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है और अट्ठारह वोट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। ये दोनों का ही हाल है, यानी कि बिल्कुल सेम है, थोड़ा भी चेंज नहीं है। बस हाँ, थर्टी फोर जो है उसके बॉक्स में बीस वोट का अडेप्टर मिल जाता है। चार्जिंग वो भी अट्ठारह वोट वाली ही सपोर्ट करेगा, बेशक अडेप्टर बीस वोट का, लेकिन चार्जिंग अट्ठारह वोट से ही होगी। दोनों के अंदर बिल्कुल सेम चीज़ें हैं, इतनी सी भी ना इधर ना उधर। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के कैमरा सेटअप के बारे में। यहाँ पे भी सोच रहा हूँ एक साथ ही बता देता हूँ क्योंकि भैया बिल्कुल ही सेम है, कुछ भी नहीं है मिसिंग, मतलब ऊपर नीचे हल्का सा भी नहीं है यार। दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलता है 1.8 के अपर्चर के साथ में। सेकेंडरी कैमरा 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस है, फ्रंट में सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है दोनों ही स्मार्टफोन्स में। दोनों ही स्मार्टफोन्स अपने रियर से और अपने फ्रंट से ten eighty P thirty F P S तक मैक्सिमम शूट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं किसको अच्छा किसको बुरा बताऊँ समझ में नहीं आ रहा, दोनों कंपनी ने बिल्कुल सेम दिया। बस एक प्रोसेसर ही है जो कंपनी ने थोड़ा चेंज किया है, थोड़ा सा स्लाइटली अपग्रेडेड है Moto G45 के अंदर। बाकी तो अभी तक आप लोग देख ही रहे हैं, सब कुछ ने कंपनी ने सेम ही दिया है। तो मैं क्या ही बोलूँ कैमरा के मामले में भैया दोनों सेम है, अब जो भी लोगे कैमरा आपको एक जैसा ही मिलने वाला है। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स के कुछ अदर स्पेक्स के बारे में। Moto G45 के अंदर वेट मिलता है 183 ग्राम से, 3.5 एम का जैक देखने के लिए मिल जाता है, स्टूडियो स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है, I P fifty to की रेटिंग मिलती है। Moto G34 के अंदर आपको मिलता है 180 ग्राम वेट, 3.5 एम का जैक मिल जाएगा, स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा और इसी के साथ में I P fifty to की रेटिंग भी मिल जाएगी। मतलब रेटिंग तक सेम है, सब कुछ बिल्कुल सेम है, कुछ भी चेंज यहाँ पे कंपनी ने किया ही नहीं है। दोस्तों मैंने आपको दोनों स्मार्टफोन्स का स्पेक्स बाय स्पेक्स कंपैरिजन करके दे दिया है। अभी हम बात करेंगे इनके वेरिएंट्स के बारे में और उनके प्राइस के बारे में, और बाद में आपको ओवरऑल बताऊंगा कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट है, कौन सा आप परचेस कर सकते हैं। स्टार्टिंग करते हैं Moto G45 से। इसका जो पहला वेरिएंट है चार एक सौ अट्ठाईस का, उसका प्राइस है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। दूसरा वेरिएंट है आठ एक सौ अट्ठाईस का, जिसका प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। Moto G34 के अंदर जो पहला वेरिएंट है चार एक सौ अट्ठाईस का, उसका प्राइस है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। दूसरा वेरिएंट है आठ एक सौ अट्ठाईस का, जिसका प्राइस है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। अभी आप देख सकते हैं दोनों का अगर बेस वेरिएंट्स की बात करें तो दोनों बिल्कुल सेम है, लेकिन जो अपर वाला मॉडल है उसमें जो 45 है उसमें वन थाउज़ेंड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। बाकी बेस मॉडल दोनों के बिल्कुल सेम है। अब अगर बात करें भाई चेंजेस क्या, भाई कुछ भी चेंज Company नहीं किया। अगर डिज़ाइन भी देखोगे ना तो वीगन लेदर वाली फिनिश दोनों में ही देखने के लिए मिल जाती है। डिज़ाइन भी बिल्कुल सेम है, कैमरा कटआउट भी बिल्कुल सेम है, दोनों के अंदर चीज़ें बिल्कुल सेम है। बस फ़र्क कितना है, या तो गोरिल्ला ग्लास थ्री का फ़र्क मान लो या फिर जो प्रोसेसर थोड़ा सा बेस्ट दिया जा रहा है 45 के अंदर वो बेस्ट मान लो। तो अगर आप मुझसे पूछो कि भाई कौन सा लें, तो वैसे दोनों ही बराबर है, ज़्यादा फर्क है नहीं। और जो प्रोसेसर में मैंने आपको बताया ना कि 45 थोड़ा सा आगे तो स्लाइटली आ गया, इतना मेजर डिफरेंस नहीं, बट डिफरेंस थोड़ा सा है। तो अगर आप दोनों को आपको बेस मॉडल ही लेना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप 45 ले लो, जो भी बिल्कुल लेटेस्ट वाला है, फिर पुराना लेना ही क्यों ना, आप बिल्कुल लेटेस्ट वाला 45 लो अगर आपको बेस मॉडल ही लेना है। लेकिन अगर आप आठ एक सौ अट्ठाईस की तरफ जाते हो तो यहाँ पे एक हज़ार का डिफरेंस है। अभी आप देख लीजिए, आपको अलाउ बजट करता है कि आप हाँ ले सकते हैं बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, तो डेफिनेटली आप moto G45 ही लीजिए, क्योंकि ज़्यादा चेंज तो नहीं है, बट लेकिन जो थोड़ा सा चेंज है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको moto G45 recommend कर सकता हूँ। लेकिन आप मुझे कमेंट करके बस एक छोटी सी बात बता देना कि motorola को ये काम करने की जरूरत क्यों पड़ी भाई? बाकी कंपनीज करती हैं कि एक फ़ोन निकाल के दूसरा नाम से निकाल दिया और कुछ चेंज किया नहीं, लेकिन motorola को क्या जरूरत पड़ी, अच्छा खासा काम कर रही थी, बट पता नहीं क्या ही किया इन्होंने। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना इस बारे में कमेंट बॉक्स में। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल पर नहीं सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।